दोस्तों, आप लोग भी किसी सोनार के पास या फिर अपने जो भी जेवर हैं उनको अगर सेल करने पहुंचते हैं तो आपके उन जेवरों में या फिर उन सोनों में कटौती की जाती थी और भारी अमाउंट की कटौती करी जाती थी। कई बार दोस्तों हमारा सोना प्योर होता था, फिर भी उसमें 30 टू 40 परसेंट की कटौती करके, यानी कि हमारा एक लाख का सोना है तो हमें उसको बेचने पे 60 से सत्तर हज़ार रुपये ही मिलते थे। लेकिन दोस्तों अब 1 अप्रैल 2023 के बाद से, यानी कि आज के बाद से जिस दिन ये वीडियो शूट कर रहा हूँ मैं, इस दिन से किसी भी सोने पे Hallmarking को अनिवार्यता दे दी गई है। यानी कि इसके बगैर अगर आप कोई भी सोना रिसीव करते हैं तो उसकी मान्यता Government तो नहीं देने वाली है, और अगर आप उसको बेचने जाते हैं तो भी उसकी मान्यता Government नहीं देती है। तो इसलिए अब आप लोगों को क्या करना है कि आपको कोई भी सोना खरीदना है, किसी भी तरह के जेवर खरीदने हैं, उस पर Hallmarking को देखना बहुत ज़रूरी है, वरना दोस्तों आप लोगों को भारी नुकसान हो जाएगा। आप जब भी अपने सोने को सेल करने जाएंगे तो आपको उस Hallmarking के अकॉर्डिंग केवल मेकिंग चार्जेस को घटा करके उस सोने को खरीद लिया जाएगा, बाकी का जितना भी वैल्यू बनती है वो आप लोगों की होगी। अब दोस्तों मैं आप लोगों से इन टॉपिक्स के बारे में बात करने वाला हूं पूरे वीडियो में, जिससे कि आप लोगों को समझ में आ पाएगा कि Hallmarking क्यों इंपॉर्टेंट है और आप लोगों को Hallmarking की पूरी डिटेल समझ में आ पाएगी। दोस्तों मैं हूं रवि और आप सभी का एक बार फिर से हमारे और आपके चैनल पर स्वागत करता हूं। मैं इस तरह की वीडियोस बनाता रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाले उन वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेगी और, और आप हर एक इन्फॉर्मेशन से अप टू डेटेड रह सकते हैं। आपको कोई क्वेश्चन आएगा तो नीचे कॉमेंट कर दीजिएगा। दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि ये क्यों अपडेट किया गया है, पहले तो बात कर लूं कि पहले जो आपका Hallmarking का कोड था वो चार अंकों का था, लेकिन अब उसको छह अंकों का HUID में कन्वर्ट कर दिया गया है, जो कि इस तरीके के फॉर्म में आप लोगों को दिखेंगे, जिसमें आप लोगों की gold की कैरेट शुद्धता होगी, प्लस उसमें कितना परसेंटेज gold है वो आप लोगों को समझ में आ पाएगा। इसको मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं कि किस तरीके से आप लोग इस साइन से पता कर सकते हैं कि आप लोगों का सोना कितना शुद्ध है। जैसे कि मान लीजिए कि आपके gold पे लिखा हुआ है ट्वेंटी टू के नाइन सिक्सटीन, तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपका जो सोना है वो 22 कैरेट का है, इक्यानवे दशमलव छह परसेंट शुद्धता के साथ है। इसी तरीके से दोस्तों आप लोगों को ये होमवर्क में दे रहा हूं और आप लोग इस वीडियो को स्टॉप करके बताइए कि इन दोनों की शुद्धता का मानक क्या होगा। ठीक है, एक बार और वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिए कि मैंने 22 के 916 को किस तरीके से बताया है सोने की शुद्धता और कितने कैरेट का आपका सोना है, नीचे कमेंट करके बताइए। साथ ही दोस्तों अगर आपको कोई भी सोनार सोना दे रहा है तो आप लोगों को पहले तो ये Hallmarking देखनी है जो कि छह डिजिट का होगा, साथ ही वहां पे आप लोगों का BSI का लोगो होगा वो आइडेंटिफाई करना जरूरी है, तभी वो सोना आप लोगों का प्योर और आप लोगों को सही जगह से मिला हुआ है। बात करते हैं दोस्तों कि अगर आप लोगों के पास पुराने gold पड़े हुए हैं तो क्या आप उसकी भी Hallmarking करवा सकते हैं? तो जी नहीं दोस्तों, आप उसकी Hallmarking नहीं करवा सकते हैं। हाँ, बशर्ते कि आप लोग उसको दोबारा से you know melt करवाएं और उससे कुछ बनवाएं तो फिर जाकर के आपकी उसकी Hallmarking हो सकती है, और वो भी आपकी वहीं से होगी जो सोनार रजिस्टर्ड होगा। और साथ ही दोस्तों BSI आप लोगों के लिए BSI केयर ऐप नाम की एक एप्लीकेशन को भी लेकर के आई है, जिसको और भी इम्प्रूव करने वाली है, और उसके थ्रू आप अपने सोने की डिटेल डालेंगे तो आपको पता चल पाएगा कि किसके नाम पे है, कहाँ से खरीदा गया है। तो इसको और इम्प्रूव्ड सिक्योरिटी के साथ लाया जाएगा Hallmarking को, और उस एप्लीकेशन को अपग्रेड किया जाएगा। बाकी BSI केयर ऐप से आप लोग अपने सोने के बारे में बहुत कुछ डिटेल निकाल सकते हैं, जैसे कि उसकी HUID किस तरीके से डिसाइड की गई है और क्या-क्या उसकी डिटेल है और किस तरीके से आप अपने सोने को और अच्छा रख सकते हैं और उसकी किस तरह, मतलब बहुत कुछ आप लोगों को उस एप्लीकेशन पर भी मिल जाएगा। और साथ ही दोस्तों बात कर लेते हैं कि कोई बिना Hallmarking के सोना बेच रहा है तो उसको किस तरीके की सज़ा मिल सकती है, Government ने क्या डिसाइड किया है। तो Government ने डिसाइड किया है दोस्तों कि अगर गिल्टी पाया जाता है कोई बंदा तो उसके अकॉर्डिंग किस तरीके का गिल्टी पना है उसका, उस हिसाब से सज़ा डिसाइड करी गई है। सज़ा ये रहेगी दोस्तों कि जितने भी सोने की वैल्यू होगी उसका 5 गुना उसको चुकाना पड़ेगा, या फिर इन दोनों में जो मैं आपको बता रहा हूँ कि 1 साल की उसकी सज़ा भी हो सकती है। तो अगर वो चाहेगा तो केवल 5 गुना में ही जा सकता है, या फिर उसको दोनों सजाएं हो सकती हैं, वो अकॉर्डिंग टू कि किस तरीके का उसने अपराध किया है। I hope दोस्तों आप लोगों को इसकी पूरी जानकारी मिल गई है 2023 1 April के बाद Hallmarking क्यों इंपॉर्टेंट है और इसके क्या फ़ायदे हैं। आप लोगों को कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट करिएगा। बाकी आप लोग इंस्टाग्राम पे भी आकर के मुझसे जुड़ सकते हैं, वहाँ भी मैं शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, जिससे कि आप लोगों को क्विक जानकारियाँ मिल जाती हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिए, खास करके अपनी फैमिली के साथ, जिससे कि उनको भी इसके बारे में पता चल सके। अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है इस तरह की और वीडियोज़ देखने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगे। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।